Hello everyone, I hope you all are doing well. तो चलिए आज हम लोग यहाँ पर जानेंगे income tax के एक महत्वपूर्ण टॉपिक को, जिसका नाम है residential status. आज हम लोग यहाँ पर देखेंगे इस टॉपिक को, और जो ये residential status है इसी के आधार पर जो इंडिविजुअल का टैक्स लाइबिलिटी होता है वो बनता है। तो ये residential status जो है income tax act के अंदर जो इसका सेक्शन है वो सिक्स और सब सेक्शन वन है, और दूसरा है क्या सिक्स सिक्स ए, यानी कि सेक्शन सिक्स सब सेक्शन सिक्स और क्लॉज ए। तो ये इनका सेक्शन है। और जो ये residential status होता है ये एक व्यक्ति भारत में कितने दिन रहा है उसके आधार पर आ, निकाला जाता है। और जो ये residential status में तीन तरह के चीज़ों को हम लोग देखते हैं, क्या-क्या देखते हैं आइए अब हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो सबसे पहला जो है यहाँ पर वो Resident में देखते हैं, Non-resident जो कि India का मतलब India में बहुत कम दिन रहा होता है वो होता है Non-resident. और दूसरा होता है ऑर्डिनरली Resident और होता है not ordinarily Resident. ये Resident का दो भाग होता है, Resident का कितने भाग, दो भाग, एक ऑर्डिनरली और एक not ordinarily. तो अब हम लोग जानते हैं कि ये निर्धारित होता कैसे। जैसे Resident दो प्रकार का, ऑर्डिनरली और not ordinarily, ये दो प्रकार के Resident होते हैं। तो इसका निर्धारण कैसे होता है इनको हम लोग देखेंगे। और एक होता है Non-resident. तो सबसे पहले इसके लिए कुछ कंडीशंस होते हैं। इसमें दो कंडीशंस होते हैं हम लोगों के पास, एक तो होता है बेसिक कंडीशन, ठीक है, और एक होता है एडिशनल कंडीशन। अब जो ये बेसिक कंडीशन है इनमें दो कंडीशन दिए होते हैं और दोनों में से अगर कोई एक भी कंडीशन फुलफिल कर दिया तो वो Resident हो जाएगा। ध्यान से इस बात को सुनेंगे। बेसिक कंडीशन एक होता है और एक क्या होता है एडिशनल कंडीशन। तो बेसिक कंडीशन में दो कंडीशन होते हैं और एडिशनल कंडीशन के अंदर भी कितने कंडीशन होते हैं, दो कंडीशन होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बेसिक कंडीशन की। बेसिक कंडीशन में जो दो कंडीशन होते हैं उसमें से कोई एक भी फुलफिल कर दिया तो वो व्यक्ति Resident हो जाएगा। और जब वो व्यक्ति Resident हो गया तो उसके बाद हम लोग देखेंगे कि वो ऑर्डिनरली Resident है या not ordinarily Resident है, ठीक है। तो इन चीज़ों को हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए जो residential status है इंडिविजुअल का, उसका सेक्शन क्या है, सेक्शन सिक्स वन, ठीक है। तो अब देखिए जो बेसिक कंडीशन हमने बताया था अभी कि दो कंडीशन होते हैं जिनमें कोई एक फुलफिल करना होता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो पहला कंडीशन है यहाँ पर क्या कह रहा है कि एक सौ बिरासी दिन जो हमारा प्रीवियस ईयर है, रिलेवेंट प्रीवियस ईयर, उसमें व्यक्ति रहा हो, ये पहला कंडीशन हो गया। और जो दूसरा कंडीशन है उसमें कहता है कि साठ दिन ठीक है, प्रीवियस ईयर जो है रिलेवेंट प्रीवियस ईयर साठ दिन उसमें रहा हो और प्लस जो रिलेवेंट प्रीवियस ईयर है इससे पहले के चार वर्षों में, इससे पहले के चार वर्षों में तीन सौ पैंसठ दिन रहा हो, तो इन दोनों में से अगर कोई एक भी कंडीशन को फुलफिल कर रहा है तो वो व्यक्ति क्या हो जाएगा, वो व्यक्ति हो जाएगा Resident. अब जब व्यक्ति Resident बन गया तो उसके बाद हम लोग चेक करेंगे कि ऑर्डिनरली है या नॉट ऑर्डिनरली है। ठीक है, अगर ऑर्डिनरली Resident है तो वो एडिशनल जो कंडीशन है ये दोनों के दोनों पूरे करेंगे। ठीक है, इस बात पे फिर से ध्यान देंगे, जो बेसिक कंडीशन था उसमें से कोई एक फुलफिल करना था, लेकिन एडिशनल कंडीशन जो यहाँ पर है ये दोनों के दोनों फुलफिल करने होंगे। अगर बेसिक कंडीशन कोई एक भी फुलफिल नहीं कर रहा है ऊपर वाला तो वो Non-resident हो गया, सीधी सी बात है वो Non-resident हो गया। अगर इन दोनों में से कोई एक भी कंडीशन को पूरा किया तो वो व्यक्ति हुआ Resident. अब Resident बनने के बाद हम लोग चेक करेंगे कि वो व्यक्ति जो है क्या है, वो व्यक्ति आर ओ आर है या आर एन ओ आर है। ये कब चेक करेंगे, Resident बनने के बाद। तो सबसे पहले देखिए, अब एडिशनल कंडीशन, एडिशनल कंडीशन से ही क्या होगा, निर्धारित होगा कि वो व्यक्ति क्या है, आर ओ आर है या आर एन ओ आर है। तो एडिशनल कंडीशन में कहता है दो वर्ष, कितने वर्षों में, दस वर्षों में। जैसे अगर मेरा असेसमेंट ईयर जो है वो बीस इक्कीस है, असेसमेंट ईयर क्या है, बीस इक्कीस है, तो उसका जो होगा प्रीवियस ईयर वो क्या होगा, उन्नीस बीस होगा। उन्नीस बीस से पहले के दस वर्ष, ठीक है, जो हमारा प्रीवियस ईयर है उससे पहले के दस वर्षों में दो वर्ष रहा हो इंडिया में। और दूसरा कंडीशन ये कहता है कि जो प्रीवियस ईयर के पहले के सात वर्ष हैं उनमें से सात सौ तीस दिन भारत में रहा हो। तो ये दो कंडीशन है और दोनों को ही फुलफिल करना होगा, तभी वो व्यक्ति जो है क्या होगा, वो व्यक्ति आर ओ आर होगा। ठीक है, अगर दोनों कंडीशन को फुलफिल किया तो वो व्यक्ति आर ओ आर, अगर नहीं कर पाया तो आर एन ओ आर होगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोनों कंडीशन को समझ गए होंगे। बेसिक कंडीशन में किसी एक को पूरा करना है और एडिशनल कंडीशन में दोनों को पूरा करना होता है। तो बेसिक कंडीशन में कोई एक पूरा किया तो वो Resident बन जाएगा, अगर एक भी पूरा नहीं कर पाया तो वो क्या हो जाएगा, Non-resident हो जाएगा, एनआर हो जाएगा। अगर यहाँ पर फुलफिल किया तो Resident बना, Resident के बाद फर्दर चेक करेंगे कि वो क्या है, वो व्यक्ति आर ओ आर है या आर एन ओ आर है। तो इसके लिए एडिशनल कंडीशन पे जाएंगे और एडिशनल कंडीशन जो है दोनों के दोनों हमें पूरे करने हैं, तो फिर जाके हम क्या बनेंगे, तब बनेंगे आर ओ आर। अगर एक भी फुलफिल करते हैं, एक नहीं कर पाते हैं तो आर एन ओ आर, अगर दोनों नहीं कर पाते हैं फिर भी आर एन ओ आर होंगे। तो अब नोट देख लेते हैं यहाँ पर क्या है, जो यहाँ पे ईयर, अ, गिनती करते हैं, इतना दिन रहना है, ये रहना है, तो ज़रूरी नहीं कि लगातार हो, टुकड़ों टुकड़ों में भी हो सकता है, लेकिन हाँ इतना दिन जितना कंडीशन में दिया हुआ है उतना क्या होता है, रहना होता है। और दूसरा क्या होता है, जो अराइवल और डिपार्चर होता है डे, उसका भी काउंट होता है। जिस दिन भारत से जा रहे हैं और जिस दिन आ रहे हैं तो वो दोनों दिन क्या होते हैं, काउंट होते हैं। अब इसके कुछ एक्सेप्शन हैं, जो बेसिक कंडीशन हमारे ऊपर पे दिए हुए हैं उसके कुछ एक्सेप्शन हैं। आइए सबसे पहले एक्सेप्शन देख लेते हैं। और जो वो एक्सेप्शन है ना, वो एन ओ आर बनाने के लिए होता है। यहाँ पर ध्यान देंगे, जो आर एन ओ आर है ना, ये resident but not ordinarily resident, तो ये बनाने के लिए होता है। ये इसलिए बनाते हैं, सरकार को पैसा चाहिए भाई, हमको टैक्स कहीं से चाहिए। अगर अब देखते हैं किन किन व्यक्तियों को वो आर एन ओ आर बना देते हैं, क्या क्या एक्सेप्शंस हैं। तो एक्सेप्शन में जो है सबसे पहली बात ये कहता है, ये दो तरह के चीज़ें हैं, जो पॉइंट नंबर वन है और पॉइंट नंबर टू है। तो यहाँ पर देखें पॉइंट नंबर वन में जो दिया हुआ है, leaving India for employment purpose, कोई इंडिया को छोड़कर employment पर्पस के लिए इंडिया से बाहर जा रहा है, ठीक है, तो ऐसे व्यक्ति पर जो बेसिक कंडीशन के रूल हैं वो नंबर वन वाला लागू होगा। और जो क्रू मेंबर होते हैं शिप के, उस पर क्या होगा, जो बेसिक कंडीशन के नंबर वन है एक सौ बिरासी दिन प्रीवियस ईयर में रहना है, तो वो वाला होगा। और जो नंबर दो पे है इंडियन सिटीजन और person of Indian origin, ठीक है, जो इंडिया का सिटीजन है और Indian origin है, कभी-कभी होता है ना किनके किन्हीं के दादाजी पापा जी Indian origin के रहते हैं, फिर वो बाहर में रहते हैं, फिर घूमने वूमने आते हैं, या जो इंडिया का बर्थ का है, तो उनके लिए भी क्या है एक सौ बिरासी दिन वाला ही कंडीशन लागू होगा। आते हैं हम लोग पीछे, तो यहाँ पर देखिए जो बेसिक का ये पहला कंडीशन है एक सौ बिरासी दिन वाला, ये लागू किस पर हो जाएगा, जो व्यक्ति इंडिया से बिजनेस पर्पस के लिए इंडिया को छोड़ के जा रहा है, या फिर जो Indian origin का व्यक्ति है उस पर एक सौ बिरासी दिन वाले नियम क्या होंगे, लागू होंगे। ये क्या थे, एक्सेप्शंस के कुछ पॉइंट थे। तो यहाँ पर जो था एक्सेप्शन का पॉइंट था। अब देखते हैं अमेंडमेंट जो आई है residential status में, अमेंडमेंट किस में आया है, जो Finance Act हमारा आया था 2020 वाला। अब देखिए जो Finance Act होता है ना, इसी में सारे टैक्स के, अ, रूल, परसेंटेज, नियम हर बार डिफाइन किए जाते हैं कि कितना परसेंटेज क्या बनेगा, किसको residential status में रखना है, किसको क्या करना है। हर बार हर ईयर Finance Act आता है, लगभग फरवरी में, अ, जो हमारे वित्त मंत्री होते हैं वो अनाउंस करते हैं, तो हर बार आता है। तो ये 20 वाला जो Finance Act था उसमें क्या अमेंडमेंट आया है, चलिए आज हम लोग उसको देख लेते हैं। जो अभी तक हम लोगों ने देखा ये तो सिंपल है, पहले से जो नियम है उसी को हम लोगों ने जाना। अब अमेंडमेंट को देखते हैं, अमेंडमेंट बेसिकली है क्या, और जो ये अमेंडमेंट है ना ये भी वही है कि एक व्यक्ति को एन ओ आर कैसे बनाएं। बेसिकली किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पे, आर एन ओ आर है ना, resident but not ordinarily resident, तो ये कैसे बना दें, ठीक है। अब देखिए जो अमेंडमेंट था, अमेंडमेंट है क्या, जो अमेंडमेंट है Finance Act 2020 का, वो क्या है, RNOR के लिए है, ठीक। अब ये क्या है, कहता है इंडियन ओरिजिन और इंडियन सिटीजन। तो सबसे पहली बात, कोई व्यक्ति है वो इंडियन ओरिजिन का है और इंडियन सिटीजन है, तो उसके लिए क्या है, वो एक सौ बेरासी दिन रहा है और मोर। ये कह रहा है अगर एक सौ बेरासी दिन रहे हैं आप इंडिया में या एक सौ बेरासी दिन से ज़्यादा रहे हैं तो आपके लिए पहले देख लेते हैं, अगर यस रहे हैं और नो नहीं रहे हैं, ठीक है। आइए इस अमेंडमेंट जो है Finance Act 2020 को इसे समझ लेते हैं। और जो ये अमेंडमेंट है किसके लिए है, जैसा कि मैंने पहले ही बताया है, ये जो अमेंडमेंट है ये है R N O R, R N O R बनाने के लिए किसी भी व्यक्ति को। अब वो कैसे, आइए देखते हैं। कोई भी व्यक्ति है, ठीक है, कोई भी व्यक्ति है, अगर वो एक सौ बेरासी दिन से अधिक रहा है तो वो Resident हो जाएगा। अगर Resident हो गया तो उसका जो एडिशनल कंडीशन था तो उसे हम लोग देखा था, यहाँ पर देखिए उसका जो एडिशनल कंडीशन था तो हम लोगों ने देखा ही था कि अगर दो साल रहा है पिछले दस वर्षों में, यानी प्रीवियस ईयर के पिछले दस वर्षों में अगर दो साल रहा है और सात सौ तीस दिन रहा है पिछले सात वर्षों में, मतलब प्रीवियस ईयर के पहले के सात वर्षों में सात सौ तीस दिन रहा है, तो ये दोनों कंडीशन देखते हैं। अगर एक सौ बिरासी दिन हो गया तो वो क्या हो जाता है, Resident. अगर नहीं है तो नॉट ऑर्डिनरली Resident हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग अभी क्या देखेंगे, जो एक सौ बिरासी दिन से कम रहा है उसके लिए है। ये जो एक सौ बिरासी दिन है इसके यस अगर है तब तो हो ही गया, तो एडिशनल कंडीशन चेक करेंगे। अगर नहीं है, अगर एक सौ बिरासी दिन से अधिक नहीं है, तब हम ये वाला कंडीशन चेक करेंगे कि उसका इंडियन इनकम पंद्रह लाख से अधिक तो नहीं है। अगर पंद्रह लाख से अधिक नहीं है तो वो हो जाएंगे Non-resident। अगर इंडियन इनकम पंद्रह लाख से अधिक है तब हम कंडीशन पे जाएंगे। और इस कंडीशन में ये दो कंडीशन है कि जो हमारा प्रीवियस ईयर है उसमें एक सौ बीस दिन रहा हो और जो प्रीवियस ईयर के पहले के चार वर्ष हैं उनमें से तीन सौ पैंसठ दिन रहा हो। कितने दिन, तीन सौ पैंसठ दिन रहा हो। अगर इस दोनों कंडीशन को फुलफिल कर देता है तब वो क्या हो जाएगा, NOR हो जाएगा, ठीक है, नॉट ऑर्डिनरली Resident हो जाएगा। अगर नहीं कर पाता है तो वो Non-resident हो जाएगा। सिंपल सी बात थी यहाँ पर, ठीक है। इस अमेंडमेंट को समझना बहुत ज़रूरी है। इसको मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। ये जो अमेंडमेंट था Finance Act 2020 वाला, इसमें क्या कहता है, अगर व्यक्ति इंडियन ओरिजिन का है या इंडियन सिटीजन है, अगर वो एक सौ बिरासी दिन या उससे अधिक इंडिया में रहा है तो फिर उसका जो एडिशनल कंडीशन है उसे चेक करेंगे। जो एडिशनल कंडीशन क्या है हम लोगों का, एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे एडिशनल कंडीशन क्या है, दो वर्ष रहे हैं प्रीवियस ईयर के पहले के दस वर्षों में और प्रीवियस ईयर के पहले के सात वर्षों में सात सौ तीस दिन। अगर ये दोनों कंडीशन को पूरा कर रहे हैं तो वो हो जाएगा ऑर्डिनरली Resident, नहीं कर रहे हैं तो नॉट ऑर्डिनरली Resident। और उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं, अगर एक सौ बिरासी दिन से कम रहा है तब हम चेक करेंगे कि उसका इंडियन इनकम पंद्रह लाख से अधिक है। अगर अधिक नहीं है तो Non-resident, अगर पंद्रह लाख से अधिक है तब कंडीशन पे जाएंगे हम लोग, देखेंगे प्रीवियस ईयर में एक सौ बीस दिन या उससे अधिक रहा है या नहीं। और दूसरा कंडीशन देखेंगे कि पिछले चार वर्ष, जो प्रीवियस ईयर के पहले के चार वर्ष हैं, उनमें से तीन सौ पैंसठ दिन रहा है या नहीं। अगर रहा है तो नॉट ऑर्डिनरी Resident हो जाएंगे। तो ये हमारा अमेंडमेंट था। अब देखते हैं नेक्स्ट, अ, कुछ और है इनके बारे में। हाँ, तो हम लोग यहाँ पर क्या देख रहे थे, दूसरा जो, आ, पहला अमेंडमेंट हम लोग देख चुके थे, अब दूसरा अमेंडमेंट हम लोग देखेंगे। दूसरा अमेंडमेंट कहती है कि अगर आप एसएससी नहीं है फिर भी हम आपको एसएससी मानेंगे। किन कंडीशन में? सरकार को तो, तो टैक्स चाहिए, तो वो जहाँ से चाहिए उन्हें टैक्स का जुगाड़ लगाती रहती है। वो कहती है अगर आप जो बेसिक कंडीशन है उसको फुलफिल नहीं कर रहे, कोई बात नहीं, तो आपको हम तीन कंडीशन दे रहे हैं। अगर आप इंडियन सिटीजन हैं और इंडियन इनकम आपकी कितनी है, पंद्रह लाख से अधिक है, और not paying tax in any other country, अगर आप किसी और कंट्री में टैक्स पे नहीं कर रहे हैं इन इनकम के, तो ये तीनों कंडीशन अगर फुलफिल कर रहे हैं आप, तो आपको हम क्या मानेंगे, आर एन ओ आर मानेंगे, मतलब resident but not ordinarily resident मानेंगे और आपसे टैक्स लेकर रहेंगे। तो ये तीन जो बातें हैं, कंडीशन है, इन तीनों कंडीशन को पूरा कर दिए तो आप क्या हो जाएंगे, आर एन ओ आर हो जाएंगे। तो ये अमेंडमेंट थे और जो बेसिक रूल है वो थे। तो एक बार आइए हम लोग इसे क्या कर लेते हैं, रिवीजन कर लेते हैं। तो रिवीजन में, अ, सबसे पहले आइए शुरू से देख लेते हैं। सबसे पहले, अ, residential status का जो सेक्शन है वो सिक्स वन है। उसके बाद आते हैं resident, residential status में सबसे पहले Resident में चेक करते हैं दो कंडीशन को, बेसिक और एडिशनल। अब बेसिक कंडीशन में दो कंडीशन होते हैं, कोई एक भी फुलफिल कर दिया तो वो व्यक्ति हो जाता है नो, अ, Resident, और जो नहीं कर पाया वो हो जाता है Non-resident। अब Resident को दो भागों में, अ, यहाँ पे है, एक है Resident ऑर्डिनरली Resident है और एक है resident but not ordinarily resident। तो, अ, इन चीज़ों को, अ, Resident में को जो, अ, ऑर्डिनरली Resident और नॉट ऑर्डिनरली Resident है, इसको एडिशनल कंडीशन के आधार पे बांटते हैं। तो देखिए बेसिक कंडीशन सबसे पहले जो था हमारा क्या था, एक सौ बेरासी दिन पिछले सालों में रहा हो, और दूसरा था साठ, अ, दिन रहा हो पिछले साल में, और पिछले साल के पहले के चार वर्षों में तीन सौ पैंसठ दिन रहा हो। अगर ये दोनों कंडीशन, अ, एक साथ होना चाहिए। अब एक नंबर और दो नंबर, इन दोनों में से कोई एक फुलफिल कर रहे हैं तो इसका मतलब आप Resident हो चुके हैं। आप एडिशनल चेक करेंगे, अगर आप उसे फुलफिल कर देते हैं तो आप हो जाएंगे क्या, ऑर्डिनरली Resident हो जाएंगे। तो एडिशनल कंडीशन क्या है, एडिशनल कंडीशन है कि, अ, प्रीवियस ईयर के पहले के दस वर्षों में दो वर्ष और प्रीवियस ईयर के पहले के सात वर्षों में सात सौ तीस दिन रहे हों, और ये दोनों, अ, कंडीशन पूरा कर रहे हैं तो आप हो जाएंगे ऑर्डिनरली Resident। ऑर्डिनरली Resident बनने के लिए क्या हम लोगों ने पढ़ा था कि एडिशनल कंडीशन के दोनों कंडीशन को पूरा करना होता है।
और नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट एक्सेप्शन है इसके, जो ये हमारा बेसिक कंडीशन है ना, इसमें से दो नंबर वाला जो कंडीशन है साठ दिन और तीन सौ पैंसठ दिन वाला, ये किन पे लागू नहीं होगा। अब देख लेते हैं, उनमें दो एक्सेप्शन थे, एक जो इंडिया छोड़ के हमें बिजनेस पर्पस के लिए जा रहा है, या शिप का क्रू मेंबर है, या फिर इंडियन सिटीजन है या Indian origin का व्यक्ति है, तो उनके लिए क्या होगा, एक सौ बिरासी दिन वाला ही नियम होगा बेसिक कंडीशन में, साठ दिन वाला उस पर लागू नहीं होगा। अब कुछ अमेंडमेंट हैं, इसको भी देख लेते हैं। अमेंडमेंट जो ट्वेंटी ट्वेंटी का था उसमें यह था कि अगर कोई व्यक्ति है Indian origin का है, इंडियन सिटीजन है, वह एक सौ बिरासी दिन, कितना दिन, एक सौ बिरासी दिन से ज़्यादा रहा है, तो फिर वो एडिशनल कंडीशन जो हमारा था उस हिसाब से जाएंगे। अगर एक सौ बिरासी दिन से कम रहा है तो फिर हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि वो उसका जो इंडियन इनकम है वो पंद्रह लाख से अधिक है या कम है। अगर पंद्रह लाख से कम है तब तो वो Non-resident हो जाएंगे। अगर पंद्रह लाख से अधिक है तो फिर उसके लिए दो कंडीशन चेक करेंगे कि रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में वो एक सौ बीस दिन या उससे अधिक रहे हैं या और, सॉरी यहाँ पर और नहीं, मतलब अथवा नहीं, दोनों कंडीशन को पूरा करना है यहाँ पे। तो एक पहला कंडीशन है कि पिछले वर्ष में एक सौ बीस दिन और पिछले वर्ष जो है उनके पहले के चार वर्षों में तीन सौ पैंसठ दिन रहा है। तो अगर ये दोनों कंडीशन को पूरा करता है तो वो व्यक्ति क्या हो जाएगा, एन ओ आर हो जाएगा। अगर नहीं कर पाता है तो वो एन आर हो जाएगा, यानी कि Non-resident हो जाएगा। और एडिशनल कंडीशन जो एक दूसरा वाला था उसमें कि कहता है कि आ, सरकार बोलती है हम तो आपको ऐसे ही मानेंगे। कैसे मानेंगे कि उसमें देखेगा अगर बेसिक कंडीशन आप पूरा नहीं कर रहे हैं तो अभी इन तीन कंडीशनों को पूरा कर रहे हैं, आप इंडियन सिटीजन हैं, आपकी इंडियन इनकम पंद्रह लाख से अधिक है और किसी और कंट्री में आप टैक्स पे नहीं कर रहे हैं, तो इन तीन कंडीशन को देखेगी। अगर आप इन तीनों कंडीशन को पूरा कर रहे हैं तो आपको resident but not ordinary resident मानेगी और आपको क्या करेगी, टैक्स आप पे चार्ज करेगी, आपको टैक्स देना होगा। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि residential status किस प्रकार से निर्धारित होती है। अब वीडियो आपको अभी तक देखे हैं तो पसंद ज़रूर आया होगा, पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much for watching, bye bye.